तो जय हिंद साथियों, BPSC TRE 3.0 जो आपका री एग्जाम होने वाला है, यानी पुनः परीक्षा जो है आपका आखिर कब होने वाला है। कुछ दिन पहले आपने एक नोटिस देखा होगा जिसमें स्टेट के बारे में जिक्र किया गया था, पर उस नोटिस को बार बार यूट्यूब पर घुमाया जा रहा है और आपको गुमराह किया जा रहा है कि बीपीएससी टीआरई अब आपका मई में लास्ट वीक में होने वाला है, जबकि वो स्टेट आपका जो फॉर्म भराया था जनवरी में, उसके बारे में इन्होंने कहा था कि आपका जो स्टेट का मार्च में परीक्षा होने वाला था, अब वो है मई लास्ट में होने वाला है, वो स्टेट के बारे में कहा गया था। तो ऐसे में क्या होगा कि देखिए, अगर स्टेट का परीक्षा अगर हमारा BPSC TRE 3.0 से पहले हो जाता है, देन ये यहाँ पर बहुत बड़ा लॉस हो सकता है। सरकार अब चाहेगी कि इस फॉर्म को फिर से मॉडिफाइड करके जो आ, स्टेट पास हो जाएंगे उनको फिर से मौका दिया जाए एंड टी आर ई थ्री को टी आर ई फोर में मर्ज किया जाए। क्योंकि अगर अभी आपका एग्ज़ाम नहीं होता है, यानी बीपीएससी जो आपका पेपर लीक मामला में जो अभी केस चल रहा है, अगर उसका जल्द से जल्द निपटारा नहीं होता है, देन ये जो है ना, ये लंबा बहाली जाने वाला है। तो इसलिए हम लोगों को साथ आना पड़ेगा और जल्द से जल्द इसका री एग्ज़ाम लेने के लिए बीपीएससी आयोग को विवश करना पड़ेगा, ठीक है। क्योंकि आ, पता है ना कि कोई अगर आ, कुछ भी पेपर लीक होता है तो उसका एग्ज़ाम बहुत ज़्यादा टल जाता है, और ऐसे में जल्द से जल्द ये परीक्षा हो जाएगा तो कहीं ना कहीं हम लोग के लिए प्रॉफिट होगा। नहीं तो जब भी ये स्टेट अपेयरिंग वाले यानी अभी जो आपका परीक्षा देंगे उनको मौका मिलता है तो कहीं ना कहीं ये लॉस होगा। सरकार को तो प्रॉफिट होगा पर हम स्टूडेंट स्टूडेंट को लॉस होने वाला है। देखिए, अब पुनः परीक्षा के लिए हमें आवाज़ उठाना पड़ेगा, बिल्कुल उठाना पड़ेगा, ट्विटर कैंपेन करना पड़ेगा कि री एग्ज़ाम जल्द से जल्द लिया जाए किसी भी हाल में, ठीक है। नहीं तो फिर आगे बहुत बड़ा समस्या खड़ा होने वाला है। एंड स्टेट दो हज़ार चौबीस जो परीक्षा हो जाएगा तो उसके बाद तो जाहिर सी बात है कि BPSC TRE थ्री पर आ, क्या है प्रभाव पड़ेगा, ठीक है। तो ये सारी बातें आ, मतलब ध्यान में रख रख इसलिए आप सभी से निवेदन है कि इसके यानी री एग्जाम के लिए हमें ट्विटर कैंपेन करना होगा और जल्द से जल्द इसका परीक्षा का मतलब कराने के लिए बीपीएससी को विवश करना पड़ेगा, तभी जाकर वो एग्ज़ाम लेगा। अदरवाइज ये चुनाव जो है ना आपका यानी अब अगर ऐसा होता है, टलता है, तो फिर चुनाव बाद ही होने वाला है। तो ऐसे में कहीं ना कहीं कुछ करके यानी इस बहाली को जल्द से जल्द मतलब परीक्षा लेकर ख़त्म किया जाए। बाकी जैसे ही फर्दर कोई अपडेट आता है बीपीएससी की तरफ से कि एग्जाम को लेकर या फिर कुछ और रिगार्डिंग, तो मैं आपको इस चैनल के माध्यम से अपडेट कर दूंगा। तो इसलिए चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। चलिए ठीक है, मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।